मेरा सवाल है ज़कातुल फित्र के ताल्लुक से, ये किन लोगों पे फ़र्ज़ है और मुस्तहिक कौन है? और हमारे वहाँ जो है चावल चलता है, तो मैंने ख़ास किस्म का चावल रखा है वो देने के लिए फितरे के तौर पे। तो ये अगर मैं रमज़ान में दे दूंगा तो लोग इफ्तारी उसमें दो तीन डिश बन जाता है, अच्छा अच्छा इफ्तारी कर लेंगे। और ईद का दिन अगर देता हूँ तो उस चावल से मिस्किनों को फ़ायदा नहीं होगा। ईद, ईद का दिन जैसे सवैया दे देते हैं या हलवा वगैरह, वो सब देने से मिस्किन खुश होते हैं, तो उसका क्या हल होगा?
आ, <clears throat> आ, पहला सवाल आपने किया कि इफ्तारी किसके ऊपर वाजिब, सॉरी Sadqat Ul Fitr किसके ऊपर वाजिब है। Sadqat Ul Fitr या ज़कातुल फित्र हर मुसलमान पर वाजिब है। हर मुसलमान, चाहे मर्द हो, औरत हो, बूढ़ा हो, जवान हो, बच्चा हो, गुलाम हो, आज़ाद हो, कोई भी जो भी मुसलमान है उस पर ज़कातुल फित्र वाजिब है। एक बात, ज़कातुल फित्र निकालेगा कौन? ज़कातुल फित्र वो आदमी निकालेगा अपनी तरफ से भी और अपने तमाम मातहतों की तरफ से। आ, मेरे ऊपर जितने लोगों का खर्चा और नानो नफका वाजिब है, वा जरूरी है कि मैं उन तमाम लोगों की ज़कातुल फित्र निकालूं। दूसरी बात, तीसरी बात, आपने कहा कि मैंने एक अच्छे क्वालिटी का चावल रखा हुआ है ज़कातुल फित्र के लिए, तो अगर मैं उसे रमजान में ही दे दूंगा, यानी ईद आने से पहले दे दूंगा, तो उसका फायदा लोगों को ज्यादा होगा। देखिए, अगर आपके अंदर ये जज्बा है कि आप लोगों को फायदा पहुंचाना चाहते हैं, तो आप लोगों को फायदा नफली सदक़े के नाम पर भी पहुंचा सकते हैं। जज्बा बहुत अच्छा है आ, तो आप नफली सदका उनको अभी कर दीजिए, जब ईद आएगी, शव्वाल का चांद देख लीजिएगा, तब आप ज़कातुल फित्र निकालिएगा। उसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे किसी आदमी के अंदर नमाज पढ़ने का बहुत ज्यादा जज्बा है कि मैं नमाज पढ़ूं, अल्लाह ताला की इबादत करूं, अभी ज़ोहर का वक्त नहीं हुआ है, वो जज्बे में सरशार होकर के, जज्बे से मगलूब होकर के ज़ोहर की अजान से दो घंटा पहले ही जाकर के ज़ोहर पढ़ने लगा कि मेरे अंदर तो बहुत जज्बा है नमाज पढ़ने का। तो जब उसका टाइम नहीं हुआ है तो क्या आपकी वो नमाज होगी? नहीं होगी। तो ज़कातुल फित्र का भी एक टाइम है, तो टाइम से पहले आप अपनी तरफ से ये मत कहें कि इसमें ज्यादा फायदा है, इसमें कम फायदा है। अल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कातुल फित्र का जो मकसद बताया कि ईद के दिन जो फुकरा और मसाकीन हैं उनकी मदद करना उससे मकसूद है। और इसी तरह से जो है रमजान में जो हमसे गलतियां हुई हैं उन गलतियों का कफारा भी है वो। तो ज़कातुल फित्र का जो वक्त है उससे पहले आप निकालेंगे तो आपकी वो ज़कात अदा नहीं होगी। हाँ, आपके अंदर जज्बा है फकीरों और मिस्किनों की मदद करने का, तो और भी तरीका है, सौ तरीके हैं उसके। आप उनको पैसा दे दीजिए, उनको कपड़ा दे दीजिए, उनको चावल दे दीजिए, उनको जो जरूरत की चीजें हैं रमजान में सब दीजिए।